जब टेंथ से एलेवेंथ में मूव करते हैं, मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट्स आप लोग लेते हैं तो लॉग का सामना करना पड़ता है, इसलिए Lograthmic function बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट के लिए। ठीक है, हालाँकि ये topic जो है फिजिक्स में भी यूज होती है, इसलिए सारे बच्चों के लिए ये बहुत शानदार topic है मैथमेटिक्स के लिए और फिजिक्स के लिए भी। कौन सी? Lograthmic function. तो आइए हम लोग समझते हैं कि Lograthmic function होती क्या है, इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या है और इस तरह इस टाइप के क्वेश्चन किस तरीके से बनाए जा सकते हैं। सबसे पहली बात कि Lograthmic function जो होता है इनवर्स ऑफ एक्सपोनेंशियल होता है। मतलब ये देखिए y is equal to a के पावर x, ये हमारा क्या है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है। ठीक है, मैंने इस एक्सपोनेंशियल फंक्शन को कन्वर्ट कर दिया Lograthmic function में। किस प्रकार कन्वर्जन हुआ है, किस प्रकार कन्वर्जन हुआ है, आप बिल्कुल अच्छी तरीक़ा से समझने की कोशिश करें कि a के पावर x है तो x हमारा क्या बन गया, अलग हो गया है, और ये देखिए जो बेस है लॉग का बेस बन गया है, और ये जो y हमारा नंबर बोल सकते हैं इसको, ये जो हमारी नंबर है लॉग की नंबर बन गई है। ठीक है, एज फॉर एग्जांपल कन्वर्जन के लिए एक छोटा सा हम लोग एग्जांपल से समझ सकते हैं। जैसे टू के पावर टू कितना होता है, फोर होता है। ठीक है, तो मैं कैसे चेंज करूँगा, देखिए सबसे पहली बात जो बेस है वो लॉग का बेस ही रहेगा। ठीक है, तो लॉग का बेस हमारा टू है। ठीक है, और जो नंबर है, जो नंबर हमारा दिया हुआ है फोर, वो लॉग का नंबर बन जाएगा, इज इक्वल टू, और जो पावर है बच्चों वो पावर मैं इक्वल के बाद लिखूंगा टू। ठीक है, तो क्या मैं समझ सकता हूँ कि आप लोग एक्सपोनेंट से लॉग को किस तरीक़ा से कन्वर्ट करिएगा। चलिए एक और छोटा सा एग्जाम्पल हम लोग करते हैं। सपोज डेट मान लेते हैं कि थ्री के power two is equal to कितना होता है, नाइन होता है। ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, पहले एक लॉग लिखूँगा एल ओ जी। ठीक है, लॉग लिखने के बाद बाद से जो हमारा बेस है थ्री, मैं लॉग का बेस बना दूंगा। जो नंबर हमारा आया है नाइन, मैं लॉग का नंबर लिख दूंगा और इज इक्वल टू जो पावर है बच्चों वो मैं यहाँ लिख दूंगा। ठीक है, तो क्या आप लोग एक्सपोनेंट को लॉगरिथक, Lograthmic function में आप कैसे चेंज कर सकते हैं, आप समझ सकते हैं। बहुत इजी तरीका से हमने चेंज कर दिया है। ठीक है, <clears throat> अब आइए समझते हैं कि ये लॉग जो है यहाँ कंडीशन कुछ दिया हुआ है, कौन सी कंडीशन दिया हुआ है। सबसे पहली बात, ये जो हमारा लॉग है बच्चों, इसे हम लोग पढ़ते हैं बेस, और इसे पढ़ते हैं नंबर। लॉग के ये बेस पढ़ेंगे और ये नंबर पढ़ेंगे। और इन दोनों में एक बहुत ज़रूरी और कंपलसरी कंडीशन आपको याद रखना पड़ेगा कि ये जो x और a है ग्रेटर देन ज़ीरो है, मतलब यहाँ जब भी नंबर पुट होंगे पॉजिटिव संख्या रखी जाएँगी, ठीक है, पॉजिटिव नंबर रखी जाएगी। और एक और ख़ास बात कि a का जो वैल्यू है बच्चों वन के बराबर नहीं होनी चाहिए। पहली कंडीशन दोनों पॉजिटिव होनी चाहिए और दूसरी कंडीशन अगर ए पॉजिटिव ही हो रही है तो ए की जगह पर वन आप नहीं रख सकते हैं। अब आइए इन दोनों को कंडीशन हम लोग समझते हैं कि ऐसा क्या रीज़न है कि ये कंडीशन लगाया गया है लॉग के लिए। सबसे पहली बात कि यहाँ देखिए ए ये ए इक्वल टू जो डोंट इक्वल टू वन है, बहुत ईजी तरीके से हम लोग समझ सकते हैं। यहाँ ध्यान से समझिए, ए के पावर एक्स है, ठीक है। अगर ए की जगह पर मैं वन पुट कर दूंगा, क्या पुट कर दूंगा, वन, तो क्या होगा, पूरा वैल्यू वन हो जाएगा। यानी वन की पावर कुछ भी होती है तो आंसर वन ही आती है। इसलिए ये जो है हर नंबर के लिए क्या हो जाएगा, फेल हो सकती है। तो मैं ए का मान जो है वन नहीं रख सकता हूँ, वन, एक ये रीज़न तो मिल गए। अब आइए ए ग्रेटर देन जीरो क्यों रखेंगे और एक्स ग्रेटर देन जीरो क्यों रखते हैं। देखें यहाँ ध्यान समझते हैं। अगर मैं यहाँ बोल दूँ कि टू के पावर टू, तो आप बोलिएगा आंसर कितना होगा, फोर। बहुत अच्छी बात है। फिर से मैं बोल दूँ कि माइनस टू के पावर माइनस टू के पावर टू, तो आपका आंसर क्या होगा, आपका आंसर होगा फोर। इस केस में भी कितना होगा, फोर, ठीक है। फिर बोल दूँ माइनस टू के पावर थ्री, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, तो बिल्कुल हो जाएगा आंसर आपका माइनस एट। बहुत अच्छी बात है। फिर मैंने बोल दिया माइनस टू के पावर वन बाई टू, अब की बार पावर कैसा ले लिया, फ्रैक्शन में ले लिया। तो इस केस में आप देख सकते हैं कि जो बेस है हमारा, जो बेस है बच्चों वो नेगेटिव है और जो पावर है वो फ्रैक्शन है। तो ये आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, रूट माइनस का टू लिख सकते हैं कि नहीं, तो बिल्कुल आप लिख सकते हैं। तो ये एक बन गई इमेजिनरी नंबर, जिसकी वजह से हम लोग को रियल फंक्शन नहीं मिल पाएगी, रियल वैल्यू नहीं मिल पाएगी। इसलिए जो बेस है बच्चा वो हमें पॉजिटिव रखना ही होगा। कैसा रखना होगा, पॉजिटिव। समझ में आ रहा है, कैसे रखेंगे, पॉजिटिव। इसलिए हम यहाँ से कंडीशन लगाएंगे कि ये दोनों को दोनों कैसा होना चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए, ठीक है। अब आइए लॉग की कुछ प्रॉपर्टीज होती है, कुछ रूल्स होता है, उस रूल को हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है। पहला हमारा प्रॉपर्टीज है, पहला हमारा प्रॉपर्टीज है जब लॉग की बेस इस प्रकार है, जब लॉग आपस में मल्टीप्लाई करते हैं लॉग की नंबर, जैसे लॉग ये हमने बोल दिया, इसे ई बोल दिया और ये ए और बी है, ठीक है। ये लॉग है, पहला प्रॉपर्टीज है बच्चों, ये एक पहला प्रॉपर्टीज है कि लॉग हमारा है, ठीक है। इसे हम लोग बेस में ई बोलेंगे और ये दो, दो नंबर जो है मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ठीक है। और दोनों के दोनों हमारा कैसा होना चाहिए, दोनों के दोनों पॉजिटिव नंबर होनी चाहिए, ठीक है। तो लॉग की प्रॉपर्टीज बोलती है कि ये दोनों को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, log e a plus Log e log base e और बी। जब दो नंबर आपस में मल्टीप्लाई होते हैं तो मैं लॉग को ऐसे प्लस में ऐड कर सकता हूँ, ठीक है। देखिए ये लॉग की ई है और देखिए एक्चुअली बात यह है कि लॉग दो प्रकार के होते हैं, एक होता है नेचुरल लॉग और एक होता है कॉमन लॉग। जिस लॉग का बेस, जिस लॉग का बेस ई होती है, ई एक इरेशनल नंबर होता है। जिस लॉग का बेस ई होती है, मान लेते हैं ये कोई नंबर होगा ए, ये पॉजिटिव नंबर होनी चाहिए, तो इसे हम लोग एल एन भी बोल सकते हैं, एल एन ए बोल सकते हैं, ठीक है। याद रहनी चाहिए, जब लॉग का बेस में ई होगा तो हम लोग उसे एल एन भी बोल सकते हैं, ठीक है। अगर से ये ये हो गया हमारा नेचुरल लॉग। अब लॉग की बेस में अगर टेन रहता है और यहाँ कोई ए है तो इसे हम लोग कहेंगे कॉमन लॉग कहेंगे। क्या कहेंगे? कॉमन लॉग, ठीक है। और इसे हम लोग केवल इस प्रकार लिख सकते हैं लॉग ए, वहाँ टेन छुपा रहेगा। तो इस कंसेप्ट को हम लोगों को अच्छी तरीक़ा से याद रखनी होगी। जब बेस में ई रहेगा तो हम क्या कहेंगे? कॉमन, यदि नहीं नहीं कॉमन नहीं, नेचुरल लॉग। और जब लॉग का बेस में टेन रहेगा तो इसे हम लोग क्या पढ़ेंगे? कॉमन लॉग, ठीक है। जब बेस में ई रहेगी तब जाकर उसको हम लिख सकते हैं एल एन ए, ठीक है। कहीं कहीं बुक में एल एन ए की तरह मतलब एल एन को यूज करके प्रॉपर्टीज़ को बताया गया है, ठीक है। और दूसरी बात कि ये ही जो है कैलकुलस में यही जो लॉग है इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। लॉग यही इस्तेमाल किया जाता है कब? जब हम कैलकुलस यूज करते हैं, इंटीग्रेशन में यूज करते हैं और डिफ्रेंशिएशन में यूज करते हैं, तो हम लोग कौन से लॉ को यूज करते हैं? नेचुरल लॉ को हम लोग यूज करते हैं। तो आइए पहली प्रॉपर्टीज़ को हम लोग अच्छी तरीके से समझ लेते हैं कि जब लॉग की जब लॉग की नंबर आपस में मल्टीप्लाई होती है तो हम लोग उसे एडिशन कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पर हमने ले लिया लॉग सिक्स और यहाँ हमने बेस में टू ले लिया, ठीक है। तो मैं इसको पहले ऐसे लिख सकता हूँ लॉग टू इंटू थ्री और यहाँ बेस में two is equal to log two base two फिर plus log three base two, ठीक है। सेकेंड हमारा जो प्रॉपर्टीज है, सेकेंड जो हमारी प्रॉपर्टीज है बच्चों वो ये है कि लॉग लॉग अगर मान लेते हैं कि बेस हमारा ए है और नंबर भी हमारा ए है, दोनों क्या है? सेम है, ठीक है। दोनों क्या है? सेम है, दोनों क्या है? सेम है, तो मैं सेम कर लूँगा, ए ए दोनों कर लूँगा, ठीक है। और याद रखना है कि ए जो बच्चों है ए वो ग्रेटर देन ज़ीरो होनी चाहिए और ए का जो वैल्यू होगा डोंट इक्वल टू वन होनी चाहिए। ये जब लॉग पढ़िएगा आप लोग तो कंडीशन दिया रहेगा। तो मैं इसका इसका जो आंसर होता है वो वन होता है, ठीक है। जैसे लॉग टू और टू कितना होगा? वन।
लॉग थ्री और थ्री कितना होगा, थ्री और थ्री कितना होगा, देखिए नंबर और बेस दोनों सेम है तो इसका भी आंसर कितना हो जाएगा वन, ठीक है। इस तरह से बहुत सारे एग्जाम्पल हम लोग लिख सकते हैं। लॉग फोर बेस फोर कितना हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगी, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टीज हो गई। चलिए अब नेक्स्ट हमारा प्रॉपर्टीज है properties number three, log base में मैंने ई ले लिया, ठीक है, और नंबर जो हो आपस में डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है। इस बार इस बार क्या हो रहे हैं, डिवाइड है, पहले क्या हो रहे थे मल्टीप्लाई, इस बार क्या हो गए डिवाइड। जब डिवाइड होंगे तो लॉग जब डिवाइड होती है नंबर तो हम क्या लिखेंगे ए बेस ई, फिर माइनस जो नीचे डिवाइड हो रही वही माइनस में बनेगी लॉग बी बेस ई, ठीक है। इस पर भी हम सवाल लगा सकते हैं, जैसे मान लेते हैं हमने ले लिया लॉग सिक्स अपॉन फाइव और बेस में हमने थ्री ले लिया, ठीक है। तो मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, ऐसे लिख सकते हैं लॉग सिक्स बेस थ्री फिर माइनस लॉग फाइव बेस थ्री, ठीक है। बेस में कोई चेंजिंग नहीं होगी, केवल ऊपर जो नंबर है, आर्गुमेंट में इसे लोग बहुत लोग बोलते हैं, कोई कोई बात नहीं, हम लोग ऐसे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। जब डिवाइड होगी तो माइनस होगा, मल्टीप्लाई होगी तो प्लस होगा, ये याद रखना है। और ये जो प्रॉपर्टीज है ये तो बहुत ज़्यादा यूज होती है क्वेश्चन बनाने में, यही सबसे ज़्यादा यूज होती है कि जब का लॉग नंबर और बेस दोनों सेम होंगे तो वैल्यू कितनी हो जाएगी वन। मैं अगले वीडियो में सबकी क्या करूँगा, सबकी प्रूफ प्रूफ जो है सबकी प्रूफ लाइन बाय लाइन कर कर आपको अपलोड कर दूंगा, ठीक है। फाइव के बाद से क्या है, थ्री के बाद से हमारा आता है फोर। फोर जो प्रॉपर्टी है लॉग, देखिए जितनी सारी क्वेश्चनें हैं ये क्वेश्चन आईआईटी बेस पर, आईआईटी कई बार इस पर एग्जाम, आईआईटी कई बार इससे क्वेश्चन पूछती है लॉग से, इसलिए लॉग को बहुत अच्छी तरीक़ा से हम लोग क्या करेंगे, कवर करेंगे और इस पर बहुत सारा क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, कि हमारा जो लॉग है बहुत अच्छी तरीक़ा से कवर हो जाए। तो लॉग का जो नेक्स्ट हमारा प्रॉपर्टीज है, जैसे मान लेते हैं ये हमारा ये है, ठीक है, ये बेस है, ठीक है, और ये हमारा नंबर है और इसका पावर मान लेते हैं एम है, ठीक है, ठीक है, कैसा है, एम है। तो इस केस में क्या होगा, एम पहले आ जाएगा, एम उठकर पहले आ जाएगा और हो जाएगा log a base log b base a, log b base a, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम लोग समझ सकते हैं log यहाँ हमने टू लिख दिया और यहाँ मैंने फोर लिख दिया। क्या लिख दिया? फोर, ठीक है। अब मैं इसे ऐसे भी लिख सकता हूँ, लॉग फोर को लिख सकता हूँ टू के पावर टू बेस टू, ठीक है। तो ये टू को हम क्या करेंगे, ये टू को पहले लेकर आ जाएंगे, तो टू इंटू लॉग टू और बेस टू। अभी हम लोगों ने प्रॉपर्टीज नंबर सेकंड पढ़ा था कि आर्गूमेंट यानी नंबर और बेस दोनों सेम हो जाएंगे तो पूरे लॉग का वैल्यू वन हो जाएगी। तो टू इंटू का वन फाइनल में आंसर कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। लॉग फोर, फोर के बाद से हमारी प्रॉपर्टी है फाइव नंबर। जब लॉग की ये हमारा नंबर है और ये हमारा बेस है, इसकी पावर अगर आएगी तो हम लोग इसको लिख सकते हैं, ये जो पावर है बच्चों इसे रेसिप्रोकल कर देंगे, यानी पावर कितना है, एम है, तो एम के नीचे हम क्या समझेंगे, एम के डिनोमिनेटर में वन समझेंगे, तो रेसिप्रोकल करेंगे, पलटेंगे तो वन अपन में एम लॉग बेस ए, ठीक है, one upon log B base A. Example के तौर पर हम लोग क्या समझेंगे, जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे लॉग हमने ले लिया टू, ठीक है, और यहाँ बेस में ले लिया थ्री है, उसके पावर हमने फोर ले लिया, क्या ले लिया, फोर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, फोर को पहले हम पलट देंगे तो वन अपन में फोर हो जाती है, और फिर हम लिखेंगे लॉग टू बेस थ्री, ठीक है। एक और एग्जाम्पल करते हैं, लॉग यहाँ मैं ले लेता हूँ एक्स, उसकी पावर हमने ले लिया फोर अपॉन में फाइव, ठीक है। और मैं यहाँ कुछ भी पॉजिटिव नंबर हम समझ सकते हैं, यहाँ ए है, ठीक है, पॉजिटिव नंबर लेंगे तो हम क्या करेंगे, इसको हम पलट सकते हैं, ठीक है, पलटेंगे फोर, फोर अपॉन फाइव है तो पलटेंगे five upon four log A, log A base x, ठीक है। तो फाइव प्रॉपर्टी जो है, फाइव प्रॉपर्टीज बहुत हेल्प करती हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने में, ठीक है। और भी सारी प्रॉपर्टीज हैं, तो इसलिए अगले वीडियो में मैं क्या करूंगा और प्रॉपर्टीज बता दूंगा। उसके बाद से पूरे प्रॉपर्टीज को यूज कर कर हम लोग पहले एकदम जीरो लेवल से क्वेश्चन उठाएंगे और उसके बाद से सारी प्रॉपर्टीज को यूज करते हुए जहाँ जैसा प्रॉपर्टीज यूज होगी हम लोग यूज करते हुए क्या करेंगे, क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है।